या ये मुल्क खुसरों को दिया जाए खुसरे चला सकते हैं और कोई नहीं चला सकता।
अच्छा। खुसरे कैसे चला सकते हैं?
खुसरों को सर ये होगा।
उसमें क्या टैलेंट है?
<laughs> सर उनको मौका दिया जाए खुसरों को भी मौका दिया जाए वो क्या करते हैं?
अच्छा। हाँ। कौन सा खुसरा है? किस खुसरे को मौका दिया जाए? आपकी नज़र में कोई है?
बड़े खुसरे हैं सर सबसे खूबसूरत खुसरा महक मलिक है उसको दिया जाए।
हाँ। क्या हाल है?
ਯਾਰ ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਆ, ਮਾਰੇ ਗਏ ਆ, ਪੈਟਰੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਪੂਰਾ ਕਰੀਏ? ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਖਰਚੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਪਏ, ਆਟਾ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਪੈਟਰੋਲ ਕਿਵੇਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ?
इस पे रात ही किसी नामालूम शायर ने कहा है कि बेबसी बेचारगी की मौत मारा जाएगा, बेबसी बेचारगी की मौत मारा जाएगा, अपने ही घर में आदमी की मौत मारा जाएगा। भागते कुत्ते ने अपने साथी कुत्ते से कहा, Pakistan से भाग वरना आदमी की मौत मारा जाएगा।
वाह वाह वाह, Pakistan से भाग।
हाँ।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम एक पेट्रोल पंप पर मौजूद हैं और जैसा कि आप सब जानते हैं कि हुकूमत ने रात पेट्रोल की कीमतों में छब्बीस रुपये मज़ीद इजाफा कर दिया है। तो आइए फैसलाबाद के शहरियों से बातचीत करते हैं कि उन पर ये इजाफे का क्या असर हुआ है। आइए।
ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਰ? ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਨਾਬ, ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਦਿਵਾਲੀਆ ਹੋ ਗਿਆ ਜਨਾਬ, ਇਹਨੂੰ ਤੇ ਹੁਣ ਵੇਚ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ, ਫੌਜ ਆਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਨਾਬ।
हम्म,
ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਦਿਵਾਲੀਆ ਹੋ ਗਿਆ, ਬੇਗੈਰਤੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ, ਬਹੁਤ ਬੇਗੈਰਤੀ ਹੈ।
हम्म,
ਜਿਹੜਾ ਅਨਵਾਰ ਕਾਕੜ ਆ, ਕੰਜਰ ਆ, ਦੱਲਾ ਬੇਗੈਰਤ ਹੈਗਾ ਜਨਾਬ। ਇਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਇਹ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਬੁਰੇ ਕੰਮ ਕਰਾਉਂਦਾ ਦੱਲਾ ਬੇਗੈਰਤ, ਇਹ ਖੁਸਰਾ ਜੇ, ਇਸ ਬੇਗੈਰਤ ਨੂੰ ਲਾਹ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਜਨਾਬ, ਇਹ ਮੁਲਕ ਫੌਜ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਜਨਾਬ, ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਦਿਵਾਲੀਆ ਨਿਕਲ।
अच्छा। हम्म। नहीं, आप काकड़ को कह रहे हैं कि काकड़ इस तरह कर रहा है, पहले जो थे वो क्या करके गए हैं?
सर वो भी यही कुछ करके गए हैं, सब सब यही काम है जनाब, सबका महंगाई है, हाँ जी, सबका ये सब जिम्मेदार है जनाब।
हम्म, अच्छा, सारे जिम्मेदार हैं।
ये मुल्क सिर्फ फौज को चलाने, फौज चला सकती है, फौज बस फौज चला सकती है,
अच्छा, वो चला सकती है, आ जाए तो सब नॉर्मल हो जाएगा।
या ये मुल्क खुसरों को दिया जाए, खुसरे चला सकते हैं और कोई नहीं चला सकता।
अच्छा, खुसरे कैसे चला सकते हैं?
खुसरों को सर ये होगा।
उसमें क्या टैलेंट है?
<laughs> सर उनको मौका दिया जाए, खुसरों को भी मौका दिया जाए, वो क्या करते हैं?
अच्छा, हाँ। कौन सा खुसरा है? किस खुसरे को मौका दिया जाए? आपकी नज़र में कोई है?
बड़े खुसरे हैं सर, सबसे खूबसूरत खुसरा महक मलिक है, उसको दिया जाए।
हाँ। <laughs> बहुत अच्छे। अच्छा चलें जी, थैंक यू सो मच।
जी सर।
अस्सलाम वालेकुम।
ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ।
हाँ जी, रात पेट्रोल छब्बीस रुपये और बढ़ गया है, कैसे पूरा कर रहे हैं पेट्रोल?
ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਪੈਟਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਖਰਚਿਆਂ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਵਾ।
हाँ जी। ਅੱਛਾ
ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ 2000 ਦਾ ਪੈਟਰੋਲ ਪਵਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਹੁਣ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੀ ਹੋਇਆ 3000 ਦਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਪੈਟਰੋਲ ਹੁਣ ਪਵਾਈ।
ਠੀਕ। ਹੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ 2000 ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਆਂਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ 3000 ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ।
ਹਾਂਜੀ, ਕਾਫੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਹਿੰਗਾਈ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਉਤੋਂ ਪੈਟਰੋਲ ਮਜ਼ੀਦ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ।
ਅੱਛਾ। ਹੂੰ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਤੇਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚ ਉਹ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹੋ? ਇੰਨੀ ਆਮਦਨੀ ਹੈ ਕਿ ਤੇਲ ਦਾ ਖਰਚ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ?
ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਖਰਚੇ ਦੂਸਰੇ ਆ ਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੱਟ ਕਰਕੇ ਤੇ ਇੱਧਰ ਪੈਟਰੋਲ 'ਚ ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹਾਂ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਪੇਟ ਕੱਟ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪੈਟਰੋਲ ਪਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ।
ਹੂੰ ਹੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਭੁੱਖ ਕੱਢ ਕੇ ਬੰਦਾ ਪੈਟਰੋਲ ਪੂਰਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹੂੰ ਹੂੰ
ਸਹੀ ਜਿਹੜੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ਵਾ, ਜਿਹੜੀ ਓਰੀਜਨਲ ਕੀਮਤ ਹੈ ਵਾ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਨਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ 150 ਰੁਪਏ ਤੇ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ।
ਕਿੰਨੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੀਮਤ? अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम सलाम।
जनाब, रात छब्बीस रुपये पेट्रोल और बढ़ गया है, क्या कहना चाहेंगे?
ये जो पेट्रोल की प्राइस जो है ये मज़ीद इंक्रीज़ हुई है। इसी इस पर रात ही किसी नामालूम शायर ने कहा है कि बेबसी बेचारगी की मौत मारा जाएगा, बेबसी बेचारगी की मौत मारा जाएगा, अपने ही घर में आदमी की मौत मारा जाएगा। भागते कुत्ते ने अपने साथी कुत्ते से कहा, Pakistan से भाग वरना आदमी की मौत मारा जाएगा।
वाह वाह वाह, Pakistan से भाग।
हाँ, जो यहाँ से निकल जाएगा उसके लिए मामलात कोई ज़िंदगी जीने के हैं।
अच्छा।
जो यहाँ से नहीं, नहीं, नहीं निकल सकेगा उसके लिए बड़ी मुश्किल कर दी है। यहाँ पे तो सांस लेना मुश्किल कर दिया हुकूमत ने।
अच्छा।
कि आप सांस लेंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा, आप ज़्यादा तेज़ सांस लेंगे तो उस पर ज़्यादा टैक्स लगेगा।
अच्छा।
तो इसलिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल।
लेकिन ये मुल्क तो बनाया गया था ना कि यहाँ की जो अवाम है वो यहाँ से यहाँ पर आसानी से ज़िंदगी गुजार सके, लेकिन यहाँ पर जो रहते हैं उनकी ज़िंदगी ही मुश्किल हो गई है।
गुजारिश ये है कि जो कहा जाता है कि रियासत होगी माँ के जैसी, उसका मतलब या फलाही रियासत हम इसको कह लें, उसका मतलब ये होता है कि रियासत जो है वो अपने शहरियों के हकूक़ का ख्याल करती है।
हाँ।
क्योंकि आईएमएफ ने कहा है कि आप पेट्रोल में वो जो आपने अलग से अपने पास से टैक्स ऐड किए हैं वो आप ऐड ना करें तो ये पेट्रोल की प्राइस तो Pakistan में तकरीबन दो सौ रुपये के करीब बनती है।
अच्छा, इन्होंने अपने से टैक्सेस ऐड किए हैं।
हाँ, इन्होंने अपना दूसरा जो बैलेंस है उसको लेवल करने के लिए इधर से पकड़ा है आवाम को, लेकिन अब पेट्रोल इतना महंगा कर दिया गया है कि कोई ऊपर चढ़ के अगर मरना भी चाहे तो उसकी खरीद से ही बाहर है। अगर अगर प्राइसेस बढ़ रही हैं और लोगों की तनख्वाहें नहीं बढ़ रही, लोगों की इनकम नहीं बढ़ रही, तो ये ज़्यादा देर ऐसे चलेगा नहीं, ये सारा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा।
हाँ जी जनाब, रात छब्बीस रुपये पेट्रोल और बढ़ गया है, क्या सूरत हाल है?
ਯਾਰ ਕੀ ਯਾਰ ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਆ, ਮਾਰੇ ਗਏ ਆ, ਪੈਟਰੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਪੂਰਾ ਕਰੀਏ? ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਖਰਚੇ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਪਏ, ਆਟਾ ਨਹੀਂ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਪੈਟਰੋਲ ਕਿਵੇਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ?
अच्छा।
ਆਵਾਮ ਬੜੀ ਤੰਗ ਹੈ ਇਸ ਪੈਟਰੋਲ ਤੋਂ ਯਾਰ।
अच्छा, तो जी कौ, कौन जिम्मेदार है ये पेट्रोल बढ़ने का?
ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਹੀ ਹੈ ਭਾਈ ਜਿਹੜੀ ਪੈਟਰੋਲ ਵਧਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਹੁਕਮਰਾਨ ਹੀ ਖਾਧੀ ਪੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ।
अच्छा।
ਹੁਣ ਲੀਟਰ ਪਵਾਇਆ ਹੈ, 20 ਰੁਪਏ ਘੱਟ ਸੀ, ਨਹੀਂ ਪਵਾਇਆ, 300 ਪੂਰਾ ਹੋਇਆ, ਮਸੇ ਲੀਟਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਯਾਰ।
अच्छा। अच्छा, लीटर के भी पैसे नहीं थे पूरे?
ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਯਾਰ।
अच्छा।
ਆ ਚਾਰ ਜੇਬਾਂ ਫਰੋਲੀਆਂ ਤੇ 10 ਰੁਪਏ ਭਾਈ ਕੋਲ ਲੈਣ ਤੇ ਤਾਂ ਤੇਲ ਪੂਰਾ ਹੋਇਆ ਯਾਰ।
अच्छा।
ਜੀ।
तो क्या कहना चाहेंगे हुकूमत को इस पेट्रोल के हवाले से कम कर दें?
ਇਹਨੂੰ ਯਾਰ ਘਟਾਵਣ, ਇਹਨੂੰ ਸਸਤਾ ਕਰਨ, ਇਹ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਆਵਾਮ ਵੀ ਸੁਖੀ ਹੋਵੇ ਯਾਰ।
कितना कम होना चाहिए?
ਇਹ ਯਾਰ ਕੋਈ ਡੇਢ ਇੱਕ ਸੌ ਰੁਪਏ ਲੀਟਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ।
आ, जी तो नाजरीन, अब हम आ गए हैं जो कि पेट्रोल बेच रहे हैं भाई, इनसे बात करते हैं कि जब पेट्रोल बढ़ता है तो इनके ऊपर उसका क्या असर पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं जनाब आप?
ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ। ਅਲਹਮਦੁਲਿੱਲਾਹ ਭਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ?
जब पेट्रोल बढ़ता है जी तो अवाम तो तंग होती होती है, आप तो पेट्रोल सेल करते हैं, आप पर भी कोई इसका असर होता है?
ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਭਾਈਜਾਨ, ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪੈਟਰੋਲ ਲਵਣ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸਾਂ ਮਹਿੰਗਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲੜਦੇ ਵੀ ਐਣ।
अच्छा। अच्छा।
ਤੇ ਸਾਡੀ ਹਕੂਮਤ ਅੱਗੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ, ਸਸਤਾ ਤੇਲ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੇ- ਅਸੀਂ ਵੇਚਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੰਗ ਹੈ।
हम्म।
ਕਿ- ਕਿੰਨੇ ਗਰੀਬ, ਹਾਂ ਵੇਚਣੇ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤੰਗ ਹੈ।
खरीदने वाले तो तंग हैं ही हैं, बेचने वाले भी तंग हैं।
ਬੜੀ ਔਖਿਆਈ
अच्छा।
ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈਜਾਨ ਇੱਥੇ ਮਾੜੇ ਬਹੁਤ ਬੰਦੇ ਮਾੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੋਲ ਖਾਵਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਣਗੇ ਤੇ ਉਹ ਪੈਟਰੋਲ ਵਾਸਤੇ ਪਵਾ ਲੈਂਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਆਵਾਮ ਤੰਗ ਹੈ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ, ਸਾਡੀ ਹਕੂਮਤ ਅੱਗੇ ਅਪਰੀ- ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਪੈਟਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸਸਤਾ ਕਰੋ।
अच्छा। हम्म। अच्छा, तो कोई आप जो आपसे तेल डलवाने आते हैं, पेट्रोल डलवाने आते हैं, कोई ऐसे बंदे भी आते हैं कहते हैं कि यार पेट्रोल डाल दे पैसे फिर ले लवीं?
ਜੀ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਯਾਰ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਹੋਣਗੇ ਤੇ ਕੋਈ ਡਲਵਾਏਗਾ ਨਾ।
अच्छा। हाँ, लेकिन डलवाना तो है, मजबूरी है, अपने घर तो जाना ही है उन्होंने।
ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ।
तो फिर क्या रिएक्शन होता है? कभी किसी पर तरस खा कर कोई दे देते हैं फ्री या नहीं गुजारा होता फ्री देने से?
ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਪੈਟਰੋਲ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਦੇਵਣ ਆਂਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯਾਰ।
नहीं दे के जाता।
ਅਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਪੈਟਰੋਲ ਪਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਹਟ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਯਾਰ।
अच्छा, आप भी मजबूर है कि फ्री भी नहीं दे सकते और आवाम के पास इतना पैसा नहीं है।
ਫਰੀ ਹਮ ਤਾਂ ਮੁਲਾਜ਼ਮ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਨਾ ਭਾਈਜਾਨ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੈ ਯਾਰ, ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਤੇ ਤਰਸ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ ਜੇਬ ਚੋਂ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ।
अच्छा। अच्छा।
ਆਵਾਮ ਹੀ
मजबूर ही खड़ी है।
ਹਾਂ ਮਜਬੂਰ ਹੋਈ ਹੈ ਯਾਰ।
चलें जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
हाँ जी जी, रात छब्बीस रुपये पेट्रोल और बढ़ गया है, कैसे चला रहे हैं बाइक?
बाइक बहुत मुश्किल से चला रहे हैं और हम ये कहना चाहेंगे और मोटरसाइकिल बेच कर साइकिल लेने लगे हैं और साइकिल बेचने के बाद हम क्या करेंगे, हम हमसे तो, तो तेल ही नहीं पूरा हो जा रहा है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
हम इसलिए अभी घर का खर्चा पूरा करें और इधर से जो हमारे तेल पेट्रोल पेट्रोल डलवाएं।
पेट्रोल डलवाए।